मैं तो अपने रास्टे पर चली रहा था पर अचानक मेरे रियर व्यू मिरर पर दो लाइट्स चमकती देखी तब मुझे ऐसास हुआ कि मैं नो पारकिंग पर खड़ा था फिर पारकिंग टिकेट मिली इस बार पूट मिला बड़ा सा मेटल टायर क्लैंप जिससे निकालना नामुम्किन है सई समझी तो लोकल पुलिस ने अपना फर्स निभाया और जैसे ही वो वहाँ से दूर चिले गए तब ही मैंने अपने उस नए शाइनी शू को निकाल कर फैक दिया पता नहीं तुम कभी सुधरोगे भी आ नहीं तुम तो जानती हो आर्जी क्लिफ जंपर से जो टकराएगा वो बाद में पच्टाएगा लगता है तुम आटोबाट का रूल नंबर वान भूल रहे हो किसी की नजरों में ना आना अब क्या करूँ इतनी सुनसान जगे पर एनजॉन को ढूंडते ढूंडते बोर हो गया था अब तो मैं डिसेप्टिकॉन्स को मिस करने लगा तुम बहाने बनाने में माहिर हो हम जब भी ट्रावल करते हैं अकेले ही होते हैं क्लिफ मुझे सिगनल मिल रहा है बैक अप चाहिए मुझे उसकी जरूरत नहीं मुझे एनजॉन का खसाना मिल किया है डिसेप्टिकॉन्स आरसी अब मुझे बैक अप की जरूरत है अच्छा वार था इसका जवाब और जूर्दार मिलेगा आरसी टू अप्टिमिस दुश्मन लॉट आया है क्लिफ की जान खत्रे में है समझ गया राचिट तुम्हारे पास क्लिफ जंपर की लोकेशन है मुझे उसका सिगनल मिल रहा है ऑप्टिमस लेकिन हमारी टीम वहां से को सो दूर है आरसी बल्क हैड बंबल बे अपने अपने बेस पर लॉटू और क्लिफ की मदद के लिए पहुँचो मुझ्से जो टक्राएगा बहुत पश्टाएगा जगा झालव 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 प। हज़ग झालव तुम्हारे पाक्राइगा जगाल दूर्श्राइगा फिरस्ट पहुट हमारे यह ज़ीं है अब तो एनरजान से भी कीमती चीज मिल गई स्टार स्क्रीम अर्द से बात मिले तो तुम्हारा बॉस कहा है बोल जाओ से मैं अपनी मर्जी का मालिक हूँ कुछ और पूछना है एक दो इसे यहां पर तो काफी अनरजान है तीन साल में पहली बार डिस सप्टिकॉंस हरकत में आये हैं शायद पहले भी आये हूँ अगर वो इनरजान के तलाश में हैं तो इसका मतलब वो लोटने वाला है नहीं राचेट तो मुसके पुजेशन ट्रैक कर सकते हो क्लिफ जंपर का सिगनल आफलाइन हो चुका है साउंट वेव क्या बात है तुम तो पहाने बनाने में माहिर हो हम जब भी ट्रावल करते हैं अकेली ही होते हैं गलिफ इसका नाम आरसी है ना जब मौका मिल ही रहा है तो क्यों न एक और आटोबोट का शिकार किया जाए क्लिफ जमपर के साथ बुरा हुआ पर हमें अपने गुसे पर काबू रखना है कोई गलत कदम नहीं उठाना इस प्रित्वी पर आज से हम सिर्फ पांच आटोबोट्स ही बचे हैं हमें लड़ना होगा हमारे लिए साइबर ट्रोन की यादों के लिए गालक्सी के हर आटोबोट के लिए जो महफूज रहना चाहता है इनसानों के लिए और हमारे बहादुर दोस्त की कुर्बानी के लिए पारसी क्लिफ जा चुका है यहां पर अफसोस मनाने से कोई फाइदा नहीं इसलिए बुरा मत मानना पर मैं इंसानों को सुरक्षित रखने का अपना फर्ज निभाने जा रही हूं आप्टिमस इंसानों की मदद करने का मतलब है कई और जानों को खोना तुम्हारी बात याद रखोंगा ठीक है कॉम्बो एक्स्टर फ्राइस और को चाहिए हां एक सला चाहिए थी मुझे तुम्हारी जैसे ओसम जॉब कैसे मिल सकती है आपका ओडर रेड़ी है चाहिए तो ले लीजी और अगर मेरी जॉब इतनी अच्छी लगती है तो वो भी कर लीजे कितना हुआ 559 सर विंडो पर पे कीजिए उसके पैसे मुझे देने पड़ेंगे ट्विंज ट्विंज आराम कर लो सेडी है मॉम हाँ अभी फ्रीवाँ नहीं मैं डांस पर नहीं जा रहा पिछली बार के एक्सपीरियंस के मुताबिक डांस में मेरा कोई चांस नहीं है क्या संभल करों सेरियूसली यह जैस्पर है मॉम आई लव यू यह आई लव यू तू मॉम अच्छा रखता हूं हेलो ब्यूतिफुल तुम मुझे मिल जाओ तो लाइफ बन जाए कई महीनों की सेलरी खर्च होगी लेकिन एक दिन मैं तुम जैसी बाइक खरीद कराऊंगा क्या तुम अपनी मोटरसाइकल से बात कर रहे हो मेरी मोटरसाइकल नहीं आई मेरी है लेकिन नहीं मैं इससे बात नहीं कर रहा था लेकिन तुम से बात कर रहा हूं कैसी हो सियरा कभी राइट पर जाने का मूड हो तो बताना चिकनी चुपणी बाते छोड़ो और चलो यहां से तुम मेरा नाम केसे जानते हो हम होम रूम में साथ तो थे मैं जैक हूँ जैक डाबी आ गये कस करक पकड़े रहो यह कौन बोला कमांड रिस्टर स्क्रीड ठागिट मिल गया है उसके साथ एक इंसान है एक लड़का तोनों को खर्म कर दो तुम हो क्या तुम्हें जानने की जरूरत नहीं मेरे बारे में किसी को बताया तो घर आकर मारूंगी फिर आ गये अरे मैं तो उसे जानता तक नहीं जल्दी बेठो वो लोग हम पर हमला क्यों कर रहे हैं हम कहकर दोस्ती मत बढ़ाओ और वो इनसान नहीं है यह तुम्हारा दोस्त है? फ्रामिली मेंबर है टुम्हारा है ममा, रेसिंग, कहीं जड़के पास? यह पांच मिनिट में आता हूं लूँर स लुडरे नितो अंग वोह, उत अज इतत. काश ये कुछ सपना हो बस बहुत हुआ तमाशा यह सब क्या है बोलती हुई कार्ज जो रोबॉट भी बन सकती है या फिर ठीक इसका उल्टा यह बॉला क्लिफ के नाम हाँ कोई बात नहीं होता है कोई बात नहीं होता है उसे छोड़ दो प्लीज गल्लत टाइमिंग कुमाँ जल्दी भागो रुक्णा वाज भाग तेरा हो तेंक यू मुड़कर मत देखना अम सपना तो नहीं देख रहे हैं पता नहीं और उसके बारे में जानना भी नहीं चाहता पहले किसको दूल चटाऊं देर से क्यूं आये ट्राफिक था अगर उस इंसान ने मेरा ध्यान ना भटकाया होता इंसान? दो लड़के दूसरा वाला शायद लड़ाई के दौरान ही सामने आया मुझे याद नहीं मैं उस वक्त बहुत बिजी थी अगर हम डिसेप्टिकॉंस के टागेट्स हैं तो वो जिसे भी हमारा साथ ही समझेंगे उसे छोड़ेंगे नहीं राफ देखो जो हुआ उसे हमारे बेची रखना बल्कि भूल जाओ जो हुआ जैक आओ यह फिर से आगए यह हमें अंदर बुला रहे हैं नहीं सिर्फ मुझे तुम्हें कैसे बता चला इसे ने कहा क्या तुम्हारी राइड वो है तुम्हारी राइड वो है कैसे हो तुम्हारी राइड रुका कमाल की बाइक है मौम डैड भीना इग्नोर रिलाक्स मैं तुम्हे सिर्फ बात करना चाहती हूँ तुम्हारा मदलब तुम्हारी नई दोस्त देखो तुम्हे कुछ चीजों को समझना होगा नई मैं समझता हूँ समझता हूँ रोबोट फाइड कलब का पहला रूल है कि उनकी फाइड के बारे में किसी से मत कहना अब तुम मेरी एक बात समझ लो मैं बात करने वाली क्रेजी कार से दूर रहना चाहता हूँ चलते है ना एक और मैं समझा नहीं हम इसे साथ क्यों ले जा रहे हैं रूल्स यह क्या वाव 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 मुझे लगा था सिर्फ दो इनसान थे क्या तुमने सुना नहीं है इनसान मल्टिप्लाई होता है मैं हूँ राफ मैं हूँ मीको तुम कौन हो बल्क हेड तुम भी कार हो मुझे लगता है तुम एक ट्रुक हो एक मॉंस्टर ट्रुक तुम्हें है तुम्हारे बसन कितना होगा तुम पंचिंग पागे जगा मेटल बॉल अगर तुम सब रुबाट हो तुम्हें बनाया किसने अफ बस इसी की कमी थी हम सब साइबर्ट्रॉन प्लानेट से आए अटॉनमस रोबोटिक ऑगनिजम से हमें आटो बॉट्स भी कहते हैं तुम सब यहां क्यों आयों तुम्हारे प्लानेट को डिसेप्टिकॉन से बचाने के लिए यानि वही जोकर्स जिन से कल हमारी जड़प होई थी अच्छा पर वो यहां क्यों आये अच्छा सवाल है जैक यूं समझ लो कि सदियों से चली आ रही लडाई के वज़न से हमारा प्लानेट बुरी तरहा परबाद हो चुका है लेकिन सब लड़ क्यों रह थे शुरुवात तो हमारे प्लानेट से एनर्जॉन के सप्लाई के लिए हुई थी जो हम आटो बाट्स का फ्यूल और जिंदगी दोनों है और डिसेप्टिकॉन्स का भी वो भयंकर लडाई सदियों तक चलती रही शुरुवात में मैं उसकी तरफ से लड़ा था जिसे मैं अपने भाई समान मांगता था लेकिन उस लड़ाई ने सारे विश्दे तोड़ दिये और इसलिए मेगाट्रोन रास्ते से भटक गया क्या आप क्विस खेलने वाले हैं तो फिर मेगाट्रोन का या फिर इस सब का हमसे क्या लेना देना मेगाट्रोन के बारे में काफी अरसे से किसी ने ना कुछ सुना ना कुछ देखा लेकिन अगर वो लॉट कर आता है जसका मुझे डर है तो हर तरफ बरबादी होगी वो ट्रांसमिशन स्पेस में बहुत दूर से आ रहे हैं मैं बेकार में इतना अनरजान खर्च नहीं करना चाहता साउंड वेव ये खबर पक्की तो है ना फिर ट्रांसमिशन के कोडिनेट्स को रेकार्ड करो और स्पेस प्रिच को एक्टिवेट करो प्रिच करो Decepticon मैं लोटाया हूँ झाल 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 झालाने धुट झालाने थार एंट कि अबस्क देड़ो एंग।